तो यार जैसा कि आपने देख लिया होगा, आप TikTok पे जा रहे हो, TikTok चल ही नहीं रही, वहाँ पे एक ऐड आ रहा है, उसके अलावा कुछ भी नहीं हो रहा। सर्च पे जाते हो, कुछ भी करते हो, TikTok ओपन ही नहीं हो रही अच्छे से। यार यहाँ पे मैं आपको बता दूं, TikTok बैन हो चुकी है। आपने मैं भी अभी न्यूज़ चैनल पे सुन लिया हो कि TikTok बैन हो गई है, लेकिन आपको इसकी मेन रीज़न नहीं पता। जितने मुंह उतनी बातें। आपने ये बात तो सुनी ही होगी, हर बंदा ये कहेगा अमेरिका में TikTok को बैन कर दिया गया इसलिए बैन होगी, इंडिया में बैन कर दिया गया इसलिए बैन होगी। भाई मेरे, उन कंट्रीज़ का आपस का मसला था, ठीक है, उन्होंने अपनी वजह से एक अलग रीज़न से बैन किया TikTok को अपनी कंट्री में। लेकिन पाकिस्तान में TikTok को बैन करने वाला कौन है? PTA, Pakistan telecommunication authority. PTA इदारा जो है ये तीन चार महीने से TikTok वालों को मेल भेज रहा है, उन्हें ऑफिशियली जो कह रहा है कि यार आप लोग वल्गर फहाशी कंटेंट जो आप कहते हो, ठीक है, फहाशी कंटेंट जो है TikTok से रिमूव करो, ऐसा कोई भी कंटेंट जो है TikTok पे ना चले। तो यार PTA वाले सिर्फ ये चाहते हैं कि यार पाकिस्तान के अंदर फहाशी कंटेंट ना चले, ठीक है, ये अच्छी बात है, वल्गर कंटेंट चलना भी नहीं चाहिए जो यार गंदा कंटेंट होता है, ठीक है। यहाँ गंदे से मुराद ये नहीं है कि कोई बंदा नहाए बगैर आके वीडियो बना रहा है, गंदे से मुराद आप समझ ही रहे होगे यार गंदी वीडियो। तो यार TikTok पे बहुत आम हो चुका है, ऐसी ऐसी वर्डिंग जो है TikTok पे यूज़ हो रही है, तो यार आप सोच भी नहीं सकते, आप फैमिली में बैठ के TikTok भी अब यूज़ नहीं कर सकते, ये तो आपको भी पता है। तो यार TikTok बैन होने के पीछे जो मेन रीज़न है अभी तक यही सामने आया है कि PTA वालों ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया था कि TikTok के ऊपर जो वल्गर कंटेंट है उसको रिमूव कर दिया जाए। TikTok वालों ने उस पर ध्यान नहीं दिया। मैंने आज से दो महीने पहले वीडियो बनाई कि TikTok बैन होने वाला है पाकिस्तान के अंदर, किसी ने बात को सीरियस नहीं लिया। अब यार आपको पता चल रहा है कि वाकई ही में TikTok को बैन कर दिया गया है। बैन कर दिया जाएगा नहीं, न्यूज़ चैनल वाले आपको कह रहे हैं बैन कर दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पे बैन कर दिया गया है, ब्लॉक कर दिया गया है TikTok को पाकिस्तान के अंदर। TikTok पे कोई भी वीडियो आपको शो नहीं हो रही। मैं भी कुछ दिनों में TikTok दोबारा से चले, पक्की बात नहीं, मैं भी चल जाए, लेकिन यार इसके पीछे वजह यही होगी कि TikTok वाले जो पाकिस्तान की okay PTA Pakistan telecommunication authority की बातें मान लेते हैं, ठीक है, इनकी शर्तें कंडीशंस को मान लेते हैं, फिर TikTok चल सकता है, इसके अलावा नहीं। तो यार यहाँ पे आज की वीडियो में आपको यही कहना चाहूँगा, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर करो TikTok यूज़र्स के साथ, अपने जितने भी TikTok यूज़र है, आपके फ्रेंड है, जितने भी है यार TikTok जो जो बंदा यूज़ करता है, देखता है, बनाता है, सबको ये वीडियो शेयर करो ताकि उन्हें पता चले इसके पीछे का मेन रीज़न क्या है, TikTok को क्यों बैन कर दिया गया। और और इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि मैं next video next update TikTok के ऊपर आपको ला के दूं कि TikTok दोबारा आएगा पाकिस्तान में या नहीं आएगा। आपको कोई और बंदा नहीं बताएगा, लेकिन आपका भाई यहाँ पे अवेलेबल है, आपको बताएगा TikTok दोबारा अनबैन होगा कि नहीं। इसके ऊपर आपका भाई वीडियो लेके आएगा, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना।